साथ्यो स्वतंत्र ताके सत्तर वर्ष बाद भी हमारे देश में चार करोड से जादा गर ऐसे हैं जिसमें बिजली कनेक्शन नहीं है भारत में कुल परिवार घर 25 करोड है उसमें से 4 करोड एने करीब करीब 20% आप सोचिए चार करोड घरों में रहने वाले लोगों कि जिन की कैसी होती होगी 2823 श्रताबदी में गुजारा कर रहे हैं आप कल्पना करिए कि आपकी जिन्द्गी से भी अभी बिजली चली जाने हैं तो आपकी जिन्द्गी कैसी होगी 7700 साल से ज्यादा का समय बिच चुका है जब महान वैज्ञानिक थोमस अलवा एडिशन ने बल्ब का आविश्कार किया था दुनिया को अपना आविश्कार दिखाते हुए एडिशन ने कहा था We will make electricity so cheap that only the reach will burn candles यानि हम बिचली को इतना सस्ता बना देंगे कि सिर्फ अमीर ही मुबत्या जलाये करेंगे हम सभी के लिए ये दुखद है अपसोज जरग है कि आज तक देश में चार करोड परिवारों में बल्क तो दूर बिचली तक नहीं पहुँच पाई है उन घरों में आज भी मुबत्या जल रही है धीबरी जल रही है लाल्टेन जल रही है उन करोडों गरीब परिवारों में आज भी शाम के बाद बच्चों को पढ़दे में दिक्कत होती है पढ़ते भी हैं तो उसी लाल्टेन की रोशनी में मैं जब छोटा था मैंने भी ऐसे ही पढ़ाई की तो हमारे जो बुजूर्द लोग थे वह में समझाते थे कि आप ये मिट्टी के तेल से जलने वाली बत्ती से मद पढ़ा करो तो बहरे आँखें खराब हो जाएगी सांस में सब जाएगा तो मैंने क्या करूँ तो बोले कैस्टर ओएल का जो उप्योंग करके दिया जलाओ उस दिये से पढ़ाही करो तो हमने बच्पन में कैस्टर ओयल के दिये से प्रकाश करके जिंद्गी को कुछ से आगे बढ़ाने का प्रयास किया था तब जाकर के मन में लगता है कि चार करोड परिवारों का क्या होता होगा सुक सुविधाओं की बात छोड़िए घर की महिलाओं को भी अंधेरे में खाना बनाना पड़ता है और इसलिए जादातर महिलाओं पर दिन ढ़लने से पहले ही रसोई का काम खट करने का भी दबाव रहता है गरों में रोष्णी नहीं बिजली कनेक्शन नहीं तो इसका सीधा आरशर रास्तों की रोष्णी पर भी पड़ता है अंधेरे में गर से बाहर निकलना और मुश्किल हो जाता है विशेशकर महिलाओं तो जैसे गर में ही बंद कर रहे हैं उनको गुजारा करना पड़ता है बिना बिजली के जिन्द की कैसी होती है यह समझना हमारे आपके उस व्यक्ति के लिए जरूरी है जिसके पास बिजली का कनेक्शन है बिना बिजली वाले इन गरों में जब बिजली का connection पहुँचेगा तभी उनका भागे चमकेगा तभी उनके लिए सवभागे होगा प्रदान मंत्री सहज बिजली हर गर योजना यानि कि सवभागे योजना के तहट सरकार देश के हर ऐसे गर चाहे वो गाउं में हो या शहर में हो या जुग्गी जोपणी में हो दूर दराज वाले इलाके में हो उस घर को बिजली connection से जोडने का आज हम संकल्प करके आगे बढ़ते हैं किसी गरिब से बिजली connection के लिए किसी भी तरह का सुल्क नहीं लिया जाएगा सरकार गरिब के घर पर आकर बिजली connection देगी जिस बिजली connection के लिए गरिब क्यों गाउं के मुख्या के गर पर सरकारी दप्तरों में चक्कर लगाने पड़ते थे उस गरिब को गर जाकर ये सरकार खुद बिजली connection देगी बिना एक भी रुपिया लिए बिजली connection दिया जाएगा देश के हर गरिब के घर में बिजली connection पहुंचाने के लिए 16,000 करोड रुपिया से ज़्यादा का खर्च आएगा 16,000 करोड रुपिया का जिम्मा उन परिवारों की जिंदगी में एक नई रोष्णी लाने के लिए है हमने ये तह किया है कि इसका बोच किसी गरीब पर नहीं डाला जाएगा इस सरकार ने गरीब को ये सवभागे देने का संकर्प किया है गरीब को सवभागे का संकर्प हम सिद्ध करके ही रहेंगे